जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक, अहमदाबाद से अगरतला तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
केंद्र सरकार द्वारा आयात शुल्क शून्य करने से मसूर की कीमत पर मंगलवार को दबाव देखा गया है। प्रमुख उत्पादक मंडियों में आयातित के साथ ही देसी मसूर के दाम कमजोर हो गए हैं। उड़द में स्टॉकिस्टों की सक्रियता से तेजी बनी रही, लेकिन बढ़े दाम पर मिलों की मांग कमजोर होने से अरहर में मिला जुला रुख देखा गया है। व्यापारियों के अनुसार पिछले सप्ताह करीब 48 से 50 हजार टन आयातित मसूर भारतीय बंदरगाह पर पहुंची थी, जबकि कोलकाता, मुद्रा और हाजिरा बंदरगाह पर पहले से ही आयातित मसूर का बकाया स्टॉक ज्यादा था। ऐसे में केंद्र सरकार द्वारा सितंबर 2022 तक मसूर के आयात शुल्क को शून्य कर देने से आयातकों की बिकवाली बराबर बनी हुई है। आयात घरेलू मंडियों में देसी मसूर की आवकों का दबाव बनने से पहले ही स्टॉक हल्का करना चाहते हैं, क्योंकि मसूर में दाम न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP 5,500 रुपये प्रति क्विंटल से ज्यादा है। स्टॉकिस्ट उड़द के दाम लगातार तेज कर रहे हैं। हालांकि उड़द दाल में ग्राहकी सामान्य की तुलना में कमजोर है, जबकि बर्मा में उड़द का उत्पादन अनुमान से ज्यादा है, जिस कारण आयात भी बढ़ने की उम्मीद है। केंद्र सरकार ने उड़द के आयात की बिलिंग तिथि 31 मार्च 2022 तक तय की हुई है, जबकि शिपमेंट जून 2022 तक आ सकती है। इसलिए बर्मा में उड़द के आयात सौदा बराबर कर रहे हैं। Bureau report, Market Times TV.
आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।